Hello, assalamu alaikum. This is me, Dr. Jehangir, and you are watching me on my YouTube channel. Well, today we are going to discuss a normal chest x-ray. Uh, what things you have to look for in a normal chest x-ray. एक नॉर्मल chest x-ray में आपने क्या चीज़ें देखनी है? तो पहले सबसे पहले हमने क्वालिटी देखनी है और क्वालिटी के लिए एक एक निमोनिक है दैट इज़ कॉल्ड राइप। इसको राइप क्राइटेरिया बोलते हैं। किसी भी एक्सरे की क्वालिटी को चेक करने के लिए सबसे पहले आपने राइप देखना है। तो आर से क्या है? आर से रोटेशन है कि ये जो एक्सरे है ये रोटेटेड तो नहीं है। रोटेशन का मतलब ये है कि ये at the level of the clavicles, at the level of the clavicles ये जो स्पाइनस प्रोसेस है, so the medial end of the left side of the clavicle to the spine and medial end of the clavicle of the right side to the spine, ये डिस्टेंस इक्वल होना चाहिए। I repeat, at the level of the clavicle जो स्पाइनस प्रोसेस है ये वाले, तो जो लेफ्ट क्लेविकल है और राइट क्लेविकल है उनके मिडल एंड से ये स्पाइनस प्रोसेस तक ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस इक्वल होना चाहिए। अगर ये डिस्टेंस इक्वल है इसका मतलब ये है कि ये फिल्म रोटेटेड नहीं है, ये फिल्म रोटेटेड नहीं है, ये फिल्म रोटेटेड नहीं है। और अगर ये फिल्म रोटेटेड नहीं है, नेक्स्ट हम नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे कि रोटेशन के क्या इम्पैक्ट हो सकते हैं। तो फिर आप, आप trachea पे कमेंट कर सकते हैं कि trachea जो है वो शिफ्टेड है या नहीं है। अगर फिल्म रोटेटेड है तो आप trachea पे कमेंट नहीं कर सकते कि trachea शिफ्ट है टू द राइट और नॉट, और शिफ्ट है टू द लेफ्ट और नॉट। दूसरी बात यह है कि आप मीडियास्टिनल स्ट्रक्चर और कार्डियक शेडो पे भी फिर कमेंट नहीं कर सकते अगर फिल्म रोटेटेड है। अगर आपका फिल्म रोटेटेड है तो फिर आप कमेंट नहीं कर सकते। अगर राइट साइड पे रोटेटेड है तो आपको लेफ़्ट स्ट्रक्चर प्रोमिनेंट नज़र आएंगे, लेफ़्ट हाइलम आपको प्रोमिनेंट नज़र आएगा और आपको इस तरह लगेगा कि लेफ़्ट हाइलम में कोई एबनॉर्मेलिटी है। और अगर फिल्म इस साइड को रोटेटेड है तो आपको इस साइड पे लगेगा कि कोई एबनॉर्मेलिटी, हालांकि एबनॉर्मेलिटी होती नहीं है। नेक्स्ट स्टेप क्या है? आर आई पी ई में आई है इंस्पिरेशन। तो इंस्पिरेशन के लिए ये क्राइटेरिया है, यहाँ पे मैंने मार्क भी किया है। पहले जो है ये आपके पास रिब्स हैं, रिब फर्स्ट ये आप देख सकते हैं, ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है और ये फिफ्थ रिब है। तो ideally for a normal inspiratory film जो मिड क्लेविकुलर लाइन है ये मैंने ड्रा किया है, तो फिफ्थ और सिक्स्थ रिब जो है इनके बीच में ये ये लाइन आना चाहिए। अगर नॉर्मल इंस्पिरेटरी फिल्म में जो है द फिफ्थ और सिक्स्थ रिब्स के बीच में ये लाइन बाइसेक्ट करना चाहिए, fifth and sixth mid clavicular line, I repeat again mid clavicular line, और ये जगह जो है ये वाली पॉइंट, ये जो पॉइंट है जो मैंने अभी ये ये पॉइंट ये ये फिफ्थ और सिक्स के बीच में होना चाहिए। डायफ्राम का मिड पॉइंट जो कि मिड क्लेविकुलर लाइन पे है, ये फिफ्थ रिब और सिक्स्थ रिब के बीच में होना चाहिए। मतलब यहाँ तक अगर आ जाए तो ठीक है, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक अगर आपका ये पॉइंट डायफ्राम वाला आ जाए तो ये ठीक है, it is normal inspiratory film. अगर फिफ्थ से ऊपर है, यहाँ तक है लेट सपोज, तो ये नॉर्मल इंस्पिरेटरी नहीं है, पुअर इंस्पिरेटरी है। अगर सिक्स्थ रिब से नीचे है, यहाँ है, तो फिर it again it's hyper inflated film. तो यहाँ पे क्योंकि फिफ्थ और सिक्स के बीच में आ रहा है तो इसका मतलब यह है कि ये नॉर्मल इंस्पिरेशन है। Next thing in the RIPE is R I P E, penetration है। तो पेनिट्रेशन के लिए क्राइटेरिया ये है कि आपके जो फर्स्ट थ्री स्पाइनस प्रोसेस है वन टू थ्री वो क्लियरली विजिबल होना चाहिए, नीचे नहीं विजिबल होना चाहिए। अगर नीचे विजिबल है तो इसका मतलब ये है कि इसकी जो पेनिट्रेशन है वो ज़्यादा हुई है, पेनिट्रेशन इसकी ज़्यादा हुई है। एक ये क्राइटेरिया है। दूसरा क्राइटेरिया ये है कि the spine just be visible behind the heart, आपको हार्ट के पीछे जस्ट स्पाइन विजिबल होना चाहिए। तो पेनिट्रेशन अगर ज़्यादा है तो भी मसला है, पेनिट्रेशन अगर कम है तो भी मसला है। गुड क्वालिटी फिल्म में आपको बस सिर्फ ये फर्स्ट थ्री स्पाइन नज़र आने चाहिए ऊपर वाले, और आपको जो इंटरवर्टेब्रल स्पेसेस है या स्पाइन है वो just visible behind the heart होना चाहिए। तीसरा एक्सपोजर है। एक्सपोजर में आपको हेड ऑफ ग्लोमेरुलस, जो ह्यूमरस के जो हेड्स हैं, ग्लोमेरुलस जो ह्यूमरस के हेड है वो नज़र आने चाहिए, क्लेविकल्स बिल्कुल क्लियर नज़र आने चाहिए, आपको ये वाले पोर्शन नज़र आना चाहिए क्लियर, ये वाले पोर्शन नज़र आना चाहिए। गुड एक्सपोजर के लिए ये चीज़ें ज़रूरी है। तो आज हमने बात की सिर्फ क्वालिटी के बारे में कि the quality of a normal chest x-ray, quality of a normal chest x-ray. अगर आपकी क्वालिटी ख़राब है तो आपकी डायग्नोसिस जो है वो गलत हो सकती है, और हम नेक्स्ट वीडियो में फिर बताएंगे कि अगर आपकी क्वालिटी ख़राब है तो क्या मसला हो सकता है। Thanks for watching.